Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So guys, हमने पिछली क्लास में देखा था इंडस वैली सिविलाइजेशन को और आज हम पढ़ने वाले हैं वैदिक युग के बारे में। तो बहुत दिनों बाद आज हम क्लास ले रहे हैं, तो उसके लिए क्षमा चाहूँगा। सबसे पहले हम पढ़ेंगे वैदिक युग में वेदों के बारे में। पहला आता है आपका ऋग्वेद, जो कि सबसे पुराना और बड़ा भाग है वेदों का। इसमें दस मंडल हैं, आप देख पा रहे होंगे, इसमें दस मंडल हैं। दूसरा सातवां मूल रूप से बनाए गए हैं, ठीक है। एक हज़ार अट्ठाईस भजन हैं, होत्री द्वारा गाए गए हैं और दस हज़ार छः सौ के करीब इसमें श्लोक हैं। देवता इंद्र, वरुण, विष्णु, इनका उल्लेख है। गायत्री मंत्र का उल्लेख थर्ड मंडल में है। भगवान सोमनाथ यानी भगवान सूर्य का जो उल्लेख है वो नवे मंडल में है, जिनको ग्रहों के देवता कहा जाता है, ठीक है। और ऋग्वेद के बाद आता है आपका सामवेद, जो कि जिसमें मंत्रोच्चार ध्वनि शामिल हैं, यानी कि जो मंत्रों का जो वेद है वो सामवेद है। और उपनिषद, उपन इसके कुछ उपनिषद हैं सामवेद के, जैसे चंडोग्य हो गया, कहना हो गया, ये सामवेद के कुछ उपनिषद हैं। तीसरा वेद आता है आपका, आपको पता ही होगा वेद चार प्रकार के हैं, आप देख सकते हैं ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो ऋग्वेद और सामवेद हमने देख लिए हैं, ठीक है। ये मेन मेन चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। फिर आपका यजुर्वेद, इसको दो खंडों में विभाजित किया गया है, शुक्ल और कृष्ण पक्ष, ठीक है। शुक्ल में क्या है, शतपथ सम्मिल है और कृष्ण में ब्राह्मण सबसे बड़ा है। उपनिषद हैं इसके कुछ, बृहदारण्यक और कथा। बृहदारण्यक यानी प्राचीनतम उपनिषद है। कथा नचिकेता की कहानी है इस कथा में, ठीक है। चौथा है आपका अथर्ववेद, जादुई जादुई सूत्रों का वेद कहा जाता है इसको। तंत्र मद तंत्र मंत्र आदि की शिक्षा इससे मिलती है। इसमें बीस खंड हैं, इसके दो उपनिषद हैं, मंडूक सत्यमेव जयते लिखा गया है और एक महाउपनिषद है वसुधैव कुटुम्बकम, यानी कि पूरा विश्व एक परिवार है, इसका मतलब ये है, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इसकी कुछ उपशाखाएं हैं वेदों की, जिनको संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद वेदांत भी कहा जाता है। संहिता में भजनों और रच, रचनाओं का समूह है और श्लोक हैं कुछ। ब्राह्मण में वेदों का अंत यानी कि बलिदान और अनुष्ठान का वर्णन मिलता है आपको। अरण्य में साधु जंगल में निवास करने वाले और उपनिषद वेदांत में ज्ञान का ग्रहण, कुल 108 और मुख्य 10 उपनिषद हैं हमारे वेदों में। यह भगवान द्वारा प्रदत्त अपरूपीय हैं और सबसे प्राचीनतम लेख वेद ही हैं, जैसा कि आप जानते हैं, ठीक है।
वैदिक युग में कुछ वेदों के वेदांग थे, जैसे कि शिक्षा हो गया, शिक्षा यानी स्वर विज्ञान का अध्ययन, कल्प, कल्प यानी अभ्यास का अध्ययन, व्याकरण, व्याकरण यानी व्याकरण का अध्ययन, निरुक्त, निरुक्त में व्युत्पत्ति शास्त्र का अध्ययन, ज्योति में प्रकाश का अध्ययन और छंद में काव्यात्मक विषयों का अध्ययन, ठीक है। वैदिक काल में ही आपको कुछ दर्शन शास्त्र देखने को मिलेंगे, जैसे कि सामाख्या, न्याय गौतम, वैशेषिक, योग, उत्तर मीमांसा, पूर्व मीमांसा, ठीक है। तो सामाख्या में कल्पना, न्याय गौतम बुद्ध और वैशेषिक कन्नड़ परमाणु, योग पतंजलि ने लिखा है, उत्तर मीमांसा बादरायण ने लिखा है और पूर्व मीमांसा जैमिनि ने लिखा है, ठीक है। तो वैदिक युग के उत्तर वैदिक जो काल था उसके बारे में हम जानेंगे कि वहाँ कैसी संस्कृति थी, क्या राजना क्या राजनीति थी उस समय, कैसा समाज था, उसके बारे में हम आज जानेंगे इसमें। मतलब ये एफ आर बी सी ए है और इसमें पूरे वैदिक काल के बारे में जो भी इम्पोर्टेंट बातें हैं वो सारी आपको इसमें मिल जाएंगी। इसके अलावा पढ़ने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है एसएससी के लिए, ठीक है। तो उत्तर वैदिक काल में विस्तार को देखेंगे, विस्तार कहाँ से कहाँ तक था। आर्यों ने पंजाब से लेकर पश्चिम उत्तर प्रदेश और बिहार तक विस्तार किया था, ठीक है। विस्तार जो संभव हुआ था वो किसके कारण हुआ था? लोहे के हथियारों और घोड़ों के कारण हुआ था। घोड़ों से हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते थे और लोहे के हथियारों से हम युद्ध करके उन्होंने अपने जो क्षेत्र था उसका विस्तार किया। कृषि यहाँ की मुख्य आजीविका का मुख्य साधन था। चावल इसमें मुख्य था, लकड़ी के हल आदि यहाँ से हमें मिले हैं। राजनीति, केंद्रीकरण की शुरुआत, सभा महिलाओं को अनुमति नहीं थी, समिति, विधाता एंडेड, बलि राजा की स्वेच्छा स्वैच्छिक भेंट होती थी। यहाँ जो राजा था वो बलि दिया करता था पशुओं की। उत्तर वैदिक काल में अब हम देखेंगे समाज को। समाज में सबसे पहले हम देखेंगे वर्ण व्यवस्था। चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मण होता था प्रभुत्वशाली यानी कि बुद्धिमान, विवेकपूर्ण। क्षत्रिय होता था शासन एवं रक्षा करने वाला यानी कि योद्धा। वैश्य जो व्यापार करते हैं, बिजनेसमैन। शूद्र यानी सेवक, ठीक है। यहाँ महिलाओं की स्थिति ठीक नहीं थी। गौवंश प्रणाली का उदय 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 हुआ, गोत्रवंश का, यानी कि वंश प्रणाली शुरू हुई। आश्रम, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास आदि का उदय हुआ। मिट्टी के बर्तन, भूरे रंग के मिट्टी के बर्तन हमें यहाँ से प्राप्त हुए हैं उत्तर वैदिक काल से, ठीक है। प्रारंभिक वैदिक और ऋग्वैदिक काल के बारे में हम जानेंगे। ये इसकी लास्ट बात है वैदिक जो आपका काल है उसका। इसका पुराना नाम हिमवत था, हिमालय। कुछ पुराने नाम हैं जिनको अब चेंज कर दिया गया है, जैसे पहले हिमवत को अब हिमालय कर दिया है, अमोजवत को हिंदू कस कर दिया है, इंडस को सिंधु नदी कर दिया है, झेलम नदी का नाम वितस्ता कर दिया है, ए, मतलब झेलम नदी को पहले वितस्ता कहते थे, ठीक है। और चनाब नदी को पहले अस्कनी नाम था, रावी नदी का पहले पौरुषणी नाम था, ब्यास नदी का विपाशा नाम था, सतलुज नदी का सतुंद्री नाम था। ये जो नदियों के जो नाम हैं पुराने वैदिक काल के, ये आपसे पूछे जाते हैं, तो ये इम्पोर्टेंट है। सरस्वती नदी को सरस्वती अब भी कहा जाता है और पहले भी इसको सरस्वती ही कहा जाता था, ठीक है। समाज के बारे में मैंने बताया आपको, चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ठीक है। पेशे पर आधारित थे, बाल विवाह नहीं था, विधवा विवाह नियोगी, पितृसत्तात्मक समाज था, यानी कि पिता सर्वश्रेष्ठ होता था, गाय को अगन्या कहा जाता था, धन का निर्णायक, गायों का युद्ध गविष्टि कहा जाता था। यहाँ की राजनीति में ऐच्छिक राजशाही, वंशानुगत राजशाही थी, ठीक है। सभा में कुछ विशेष अधिकार प्राप्त लोगों का समुदाय था, समिति में सामान्य लोगों का समुदाय था, विधाता धार्मिक लोगों का समूह होता था, ठीक है। अधिकारियों की रैंकिंग, अभी उसको जूम करता हूँ तभी आपको दिखेगा सही से। पुरोहित थे, सेना प्रमुख, प्रधान, ग्राम प्रधान, सेना प्रमुख को सेनानी और ग्राम प्रधान को ग्रामीणी कहा जाता था, ठीक है। इसमें दिख नहीं रहा है, कोई बात नहीं। प्रारंभिक वैदिक जो काल था उसमें हम धर्म के बारे में आपको बताता हूँ। उसमें पूजा की जाती थी प्रकृति की, पृथ्वी की, इंद्र की, अग्निदेव की, सोम की, वायु देवता की यहाँ पूजा पूजा की जाती थी। रुद्र को जीवों की जीवों की पूजा होती थी, जो रुद्र है वो जीवों की पूजा होती थी उस समय। अदिति देवताओं की माताएं, सावित्री गायत्री मंत्र से समर्पित है, ठीक है। कोई पशु पूजा नहीं थी उस समय। यहाँ गेरुआ रंग के मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं हमें। सो गाइस ये था वैदिक काल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जो कि मैंने आपको इस लेक्चर में आपको बता दी हैं सारी बातें। तो उम्मीद करूँगा आपको वीडियो अच्छी लगी हो।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ को देखने के लिए बेल बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। अभी हम वीडियो बनाने की शुरुआत कर रहे हैं तो थोड़ा सा मैं हेजिटेट हो जाता हूँ, तो उसको आप नेगलेक्ट करें और केवल कंटेंट पर फोकस करें। मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye guys.